एट पीटर्सबर्ग, पीटर्सबर्ग में। अब क्या होता है, जब मैं दरवाजे को ठकठकाता हूँ तो वह महिला मुझे अंदर बुलाती है और मुझसे मेरा नाम पूछती है, जिस पे मैं अपना नाम बताता हूँ सारा विलियम्स। फिर वह मुझसे पूछती है कि क्या तुम अड़ोस पड़ोस में रहने वाली हो? और इन सारी बातों को पूछते वक्त वह मेरी ओर बहुत ही ज़्यादा ध्यान से देख रही थी अपने काले भूरी आँखों से। अब इसके सवाल के बाद मैं बोलता हूँ, नहीं, मैं कहाँ से हूँ? मैं हुकरविल से हूँ मैम, और यह जगह यहाँ से सात मील दूर है। मैं बहुत लंबे समय से चलते हुए आ रही हूँ और मैं बहुत ज़्यादा थकी हुई हूँ। जिस पे वह लेडी बोलती है, तब तो तुम्हें बहुत ज़्यादा भूख भी लगी होगी, रुको मैं तुम्हारे लिए कुछ ले करके आती हूँ। जिस पे मैं बोलता हूँ, नहीं मैम thank you, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। असलियत में मेरी माँ की तबीयत ख़राब है और मैं यहाँ पे अपने अंकल एबनर मूर से बात करने के लिए आई हूँ। वह टाउन के ऊपरी पार्ट में रहते हैं। तो मैंने तो उन्हें कभी नहीं देखा, क्या आप उन्हें जानती हो? जिस पे वह लेडी बोलती है, वह तो दो सप्तों से यहाँ पे है ही नहीं और मैं ज़्यादा लोगों को नहीं जानती हूँ। हालांकि टाउन में जाने का रास्ता बहुत ज़्यादा लंबा है, तो तुम एक काम क्यों नहीं करती, तुम आज रात यहीं रुक जाओ और कल चले जाना। अपने हैट को उतारो और थोड़ा आराम करो। जिस पे मैं बोलता हूँ, नहीं मैम, ऐसा नहीं मैं कर सकती, मैं यहाँ थोड़ी देर रुकूंगी फिर मैं यहाँ से चली जाऊंगी। जिस पे वह लेडी बोलती है कि वह मुझे अकेले यहाँ से जाने नहीं देंगी क्योंकि रात का समय भी हो रहा था। तो वह क्या बोलती है कि मेरे पति बहुत ही जल्द आने वाले हैं अपने एक साथी के साथ। फिर वह मुझसे बहुत सारे सवाल पूछना शुरू कर देती है। साथ ही साथ वह अपने परिवार के बारे में भी बताना शुरू कर देती है और फिर उसके बाद अचानक से उनका टॉपिक मर्डर पे आ जाता है।
अब किसका मर्डर? तो मेरे ही मर्डर की जो कहानी है उसके बारे में। तो मैं उनसे पूछता हूँ कि यह हक फिन कौन है? तो जिस पे वह लेडी बोलती है कि लोग बोल रहे हैं कि उसके ही फादर ने उसके साथ कुछ किया होगा। फिर मैं बोलता ओ ऐसी बात है क्या? फिर वह बोलती है कि सभी लोगों को तो शुरुआत में ऐसा ही लग रहा था, लेकिन फिर लोगों ने कहा कि वह नीग्रो बॉय जिम है जिसने हक की मौत का सारा का सारा इंतज़ाम किया और उसने ही हक को मारा है। लेकिन मैं वहाँ शांत था, मैं कुछ नहीं बोल रहा था। फिर वह बोलती है कि लोगों ने तो उस नीग्रो बॉय जिम के लिए थ्री हंड्रेड डॉलर का रिवॉर्ड भी रखा है और फिन के फादर पे टू हंड्रेड डॉलर का रिवॉर्ड रखा है, इनाम रखा है। क्योंकि खुद सोचो, जिस दिन हक की मौत हुई उसी दिन से जिम गायब है और जिस दिन हक की मौत हुई उसके अगले दिन वह हक का फादर वहाँ पे वापस आया ही नहीं। अब सब लोगों को यह सारी बातें पता थी और अगले दिन वह अपने बेटे के लिए, जैसे अगर उसने उसकी हत्या नहीं की तो भागा क्यों, तो अगले दिन वहाँ से भाग गया था और सारे के सारे लोग उसे ढूँढने के लिए भी निकले, लेकिन उनके हाथ कुछ न लगा। वही दूसरी ओर हक का फादर जज से कुछ पैसे मांग रहा था, लेकिन मुझे उम्मीद है कि वह उन पैसों का शराब ही पीता। उसे यहाँ आधी रात को देखा भी गया है, बहुत बार, बहुत बार उसे देखा गया है। और एक रात की बात है, उसकी मुलाकात, हक के फादर की मुलाकात कुछ अजनबियों के साथ हुई थी। फिर उसके बाद वह अजनबी हक के फादर को लेके चले गए और तब से लेकर के अब तक हक का फादर यहाँ आया ही नहीं है। तो बहुत सारे लोगों का मानना है कि हक के फादर ने ही हक की हत्या की है। वह बहुत ही ज़्यादा लालची इंसान था, क्योंकि तुम्हें पता है उसके बेटे के पास बहुत सारे पैसे थे।
और अगर वह एक सालों के बाद आता है तो एक सालों के बाद सब कुछ शांत हो जाएगा, क्योंकि हमारे पास कोई प्रूफ भी नहीं होगा। जिस पे मैं पूछता हूँ कि क्या सारे के सारे लोग जिम के पीछे गए हुए हैं? तो बोलती है वह लेडी, नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। और ना सारे लोगों को यह लगता है कि जिम ने हक की हत्या की है, लेकिन कुछ लोगों को तो यह विश्वास भी है। एक ना एक दिन लोग उसे पकड़ करके लेकर के ही आएँगे और उसे डरा करके उससे यह कन्फेस कराएँगे कि उसने ही हक की हत्या की है। जिसमें मैं पूछता हूँ, सारे लोग उसके पीछे क्यों है? जिस पे वह लेडी बोलती है, तुम बहुत ही ज़्यादा इनोसेंट हो, सोचो थ्री हंड्रेड डॉलर यह किसी का भी ईमान डगमगा सकते हैं और लोग इतने पैसों के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं, शायद मैं भी। मैंने अपने पड़ोसी के घर में सुना था कि अगल-बगल में ही एक आइलैंड है जिसका नाम जैक्सन आइलैंड है और वहाँ पे कोई भी नहीं रहता, लेकिन कुछ ही दिन पहले मुझे वहाँ से धुएँ आने का नज़ारा देखने को मिला। तो मुझे लगता है कि वह नीग्रो लड़का जिम वहीं पे छुपा होगा। मेरे पति आज रात को ही एक और आदमी के साथ इस बात का पता लगाने के लिए जा रहे हैं। इन बातों को सुन करके मैं बहुत ही ज़्यादा अपसेट हो गया और मुझे पता ही नहीं था कि मुझे क्या करना है। मैंने बस क्या किया, सुई धागे को उठाया और कपकपाते हुए उनके पास जाता हूँ और बोलता हूँ कि क्या आज ही रात को आपके हस्बैंड जाने वाले हैं? जिस बोलती है वो लेडी, हाँ वह आज ही जाने वाले हैं और वह बोट में जाएँगे और उनके साथ जो जाएगा उनके पास एक गन भी होगी, वह आज रात को ही जाएँगे। जिस पे मैंने पूछा वो दिन के समय क्यों नहीं जा सकते? तो बोले जा तो सकते हैं, लेकिन इससे उस नीग्रो बॉय को भी आराम से दिन के समय दिखेगा और लोग उसे पकड़ नहीं पाएँगे, लेकिन रात के समय उसे पकड़ना बहुत ही ज़्यादा आसान होगा। इन सारी बातों को बोल करके वह लेडी मेरी ओर बहुत ही ज़्यादा ध्यान से देखती है और फिर से मुझसे पूछती है कि तुम्हारा नाम क्या बताया था बेटा तुमने? तो मैंने कहा मैरी विलियम्स।
लेकिन मन ही मन मैंने बोला, शायद मैंने सारा विलियम्स बनाया था। इस पे वह लेडी बोलती है, लेकिन तुमने तो अपना नाम सारा बताया था। जिसमें मैं बोलता हूँ, हाँ हाँ मैम, मेरा नाम सारा मैरी विलियम्स है। सारा मेरा फर्स्ट नेम है और लोग मुझे सारा ही बुलाते हैं और मैरी भी बुलाते हैं। जिस पे वह लेडी बोलती है, अच्छा ऐसी बात है। तो फिर वह मुझसे बातें करने लगी चूहों के बारे में, क्योंकि उनके घर में बहुत सारे चूहे थे। तो उन्होंने क्या किया, मुझे एक बार ऑफ लेड दिया, उससे एक क्रॉस बनाया ताकि वह चूहे को पकड़ सके। और मैंने पकड़ने की भी कोशिश की, लेकिन मुझसे वह पकड़ा ही नहीं। तब उन्होंने मुझे एक हैंक ऑफ यार्न दिया और मुझे बोला कि उसे अपने दोनों हाथों से पकड़ करके उनकी मैं मदद करूं। और जब वह अपने परिवार के बारे में बता रही थी, तभी वह अचानक से चिल्लाती है कि अपनी आंखों को चूहे के ऊपर रखो। उन्होंने एक लंप ऑफ लेड को मेरी गोद की तरफ फेंका और मैंने अपने पैरों को क्लैप कर दिया था, क्रॉस कर दिया था। तब फिर वह लेडी मेरी चेहरे की तरफ देखती है, आप बोलती है, चलो बता तुम्हारा असली नाम क्या है, बिल है या टॉम है या बॉब है? और जिस पे मैं थोड़ा डर गया, लेकिन फिर मैं बोलता हूँ, मैम क्यों एक गरीब लड़की का आप मजाक बना रहे हो? जिस पे वह लेडी बोलती है, सच सच बताओ। तो फिर मैंने उन्हें बताया कि मेरे माता-पिता की मौत हो गई है और मैं एक किसान के यहाँ पे काम करता था जो मुझे बहुत ही बुरी तरीके से ट्रीट करता था, इसलिए मैं यहाँ से भाग गया और मैंने लड़की का कपड़ा पहना ताकि वह मुझे ढूंढ ना पाए और मैं वहाँ से थर्टी माइल्स यहाँ पे आया हूँ और मैं अपने अंकल गौशन को ढूंढ रहा हूँ कि शायद वह मेरी मदद करे। तो फिर वह लेडी बोलती है, तो तुम्हारा रियल नेम क्या है? और फिर वह लेडी बोलती है, तुम गोशन को ढूंढ रहे हो, लेकिन यह जगह तो गोशन नहीं है, यह तो सेंट पीटर्सबर्ग है। अब जिस पे फिर मैं बोलता हूँ कि जब मैं रास्ते से आ रहा था तो एक आदमी ने मुझे यह बताया कि यही गोशन है, लेकिन अब मैं क्या कर सकता हूँ, मेरे पास तो कोई जवाब ही नहीं है, अब मुझे यहाँ से जाना पड़ेगा। जिस पे वह लेडी बोलते, रुको, कुछ खाने का सामान ले लो। और फिर वह मुझे कुछ खाने का सामान देती है और कुछ फ़नी फ़नी क्वेश्चंस करती है। जैसे कि जब एक गाय लेटी हुई रहती है और वह उठने की कोशिश करती है तो वह आगे के पैरों से उठती है कि पीछे के पैरों से उठती है। मतलब मैंने बोला पीछे के पैरों से उठती है। फिर वही दूसरी ओर पूछा, और घोड़े? तो मैंने बोला आगे के पैरों से उठती है। फिर उन्होंने मुझसे पूछा कि जो ट्रीज होते हैं वो ज़्यादातर कहाँ उगते हैं? तो मैंने बोला नॉर्थ साइड में उगते हैं। फिर उन्होंने पूछा अगर पंद्रह काव हिल साइड में है तो उन सारे के सारे कावों का डायरेक्शन सेम डायरेक्शन में कब होगा, या फिर कितने गाँवों का चेहरा सेम डायरेक्शन में होगा? तो मैंने बोला पंद्रह के पंद्रह गाँवों का। तो फिर बोला हाँ तुम फार्म में तो काम करते हो, वैसे तुम्हारा रियल नेम क्या है? जिस पे मैं बताता हूँ कि मेरा रियल नेम जॉर्ज पीटर है। फिर वह लेडी बोलती चलो ठीक है, अब इसे दोबारा मत भूलना, अब ये मत बोलने लगना कि तुम्हारा नाम अलेक्जेंडर है। मुझे तो पहले ही पता चल गया था कि तुम लड़की नहीं एक लड़की हो, जिस तरीके से तुमने सुई धागा को पकड़ा था। क्योंकि ज़्यादातर जिस तरीके से हम लोग सुई धागे को पकड़ते हैं, राइट साइड में सुई और लेफ्ट साइड में धागा, तुमने जस्ट उसके क्वाइट अपोजिट डायरेक्शन में पकड़ा था। फिर जब मैंने तुम्हारे तरफ पत्थर फेंका तो मुझे और थोड़ा सस्पेंस लगा, लेकिन जब तुमने अपने पैरों को क्रॉस कर दिया, जब मैंने तुम्हारे ऊपर लंप ऑफ लीड फेंका था, तब मुझे पता चल गया कि तुम लड़की नहीं लड़की हो। क्योंकि लड़की क्या करती, अपने पैरों को फैलाती, लेकिन तुमने तो सिकोड़ लिया। अब जाओ अपने अंकल के पास जाओ, और हाँ अब ये मत भूलना तुम्हारा नाम Sarah Mary William George Alexander Peter है, अपने नाम को याद रखना। और अगर तुम्हें किसी चीज़ की ज़रूरत होगी तो मेरे पास आ जाना, मेरा नाम जूदिथ लॉफ्टस है। अब मैंने क्या किया, वहाँ से मैं उतरता हूँ और तुरंत कैनोई के पास जाता हूँ और झरने से होते हुए 11 बजे तक वहाँ पहुँच जाता हूँ और मैं आइलैंड भी जाता हूँ। मैं दौड़ता हुआ जिम के पास जाता हूँ। जिम उस समय सो रहा था, तो मैंने बोला जिम जल्दी उठो, वे लोग हमें ढूंढते हुए आ रहे हैं। और बिना कोई सवाल किए हम लोगों ने सारी की सारी चीज़ें उठाई और राफ्ट से हम लोग चले गए वहाँ से। और हम लोगों ने क्या किया, जो कैंप फायर था उसको भी जला दिया और आधे घंटे में हम लोग वहाँ से दूर निकल आए थे।